Flipkart Axis Bank Credit Card इस Credit Card को अब तक Axis Bank 20 लाख लोगों को इशू कर चुका है पिछले 2 साल से एक Credit Card मेरे पास है तो इस वीडियो में मैं आपको अपना पूरा का पूरा Experience बगाने वाला हूँ जिससे आपको पता चल सकेगा कि एक Credit Card आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए detailed वीडियो होने वाला चैनल पिना है तो जो सबस्काइब कर लीजेगा without further delay let's get into the details तो सबसे पहले तो इसके joining और annual fee के बारे में मैं आपको बताता हूँ यह जो credit card है जब मैंने लिया था तो 500 उपीज का मैंने joining fee pay किया था but next year जब इसका annual fee pay करने का time आया तो मैंने customer care को call किया था और उनसे request की थी कि इसको lifetime free कर दीजे and उन्होंने मेरी request accept कर ली और अब यह जो credit card है lifetime free है याने कि कोई fee इसका मुझे pay नहीं करना पड़ता and इसी के साथ जो इसका flip card app है and access bank का website है उस पे offers आते ही रहते हैं कि आप इस credit card को lifetime free apply कर सकते हैं without condition कोई condition नहीं होती तो आप wait कीजेगा जब आपको lifetime free का offer मिले वैसे मैं वीडियो बनाता रहता हूँ आपको पता चल जाएगा अभी कुछ दिन पहले इसका offer बंद हुआ है जो lifetime free वाला था या फिर flip card application जो है वहाँ से भी आप apply कर सकते हैं apply करने का जो link है मैंने description में दे दिया है तो अगर आप salary person और 15,000 रुपे कमा रहे हैं तो आप इस credit card के लिए eligible है आप इसको apply कर सकते हैं इस credit card के जो सबसे बड़ा highlight है उसके बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो इस पे मिलता है आपको 5% का unlimited cash back on flip card and mintra इन दोनों platform पे अगर आप flip card taxes bank credit card से कोई भी spend करते हैं तो इस पे आपको unlimited 5% का cash back मिलता है कोई limit नहीं होगी यह सबसे best part है इस credit card का क्योंकि flip card जो है almost सारे products जो है आजकल flip card पे available है क्योंकि जब सही इन flip card को Walmart ने acquire किया है तो उसकी services में काफी improvement हुआ है and almost सारे के सारे product चाहे कोई भी brand है आपको flip card पे मिल जाता है इसी के साथ जो mintra है mintra पे भी आपको almost सभी brands के accessories, clothing, सब कुछ मिल ही जाता है वहाँ पे बट आपको एक चीज का ध्यान रखना है इस credit card को आपको commercially use नहीं करना ऐसा नहीं कि आप अपने रिष्टेदारों के order भी place कर रहे हैं अपने दोस्तों की order भी place कर रहे हैं इसका impact यह हो सकता है कि अगर आपका transaction suspicious लगता है access bank को तो आपका credit card जो है वो cancel कर दिया जाएगा इसी की चीज को ध्यान में रखते हुए flip card ने इस card पे एक restriction लगाई हुई है कि एक limited number तक ही आप एक महिने में product जो है place कर सकते है reasonable जो एक आदमी अपने लिए products place करता है order तो उतना ही number जो है इसके लिए इनोने decide करके रखा हुआ उससे ज़्यादा अगर आप करते हैं तो आपका जो transaction है वो suspicious category में आ सकता है इसी के साथ 4% का जो unlimited cashback है वो आपन करते हैं swigipay, curefit, pvr, uber, tata, sky, tata, 1 mg and clear trip पे तो इन platform पे जब आप इस credit card से transaction करते हैं तो unlimited 4% का जो cashback है वो आपको मिलेगा तो ये merchants जो हैं काफी अच्छे हैं इन पे काफी range available है products की तो आपको इन पे भी इतना सारा cashback देखने के लिए मिल जाएगा NDC के साथ बाकी अधर जितने भी transaction होते हैं उस पे आपको 1.5% का unlimited cashback मिलता है fuel पे नहीं मिलेगा और अगर आप अपना wallet recharge करते हैं इस पे नहीं मिलेगा NDC के जाथ जो rent payment पे लोगों ने पहले क्या किया था कि अपना credit card से rent pay करते थे अपने account में transfer कर लेते थे तो उस पे 1.5% का जो cashback थे वो earn करते थे उसको अब access bank ने बंद कर दिया है तो आप rent payment पे अब कोई cashback earn नहीं कर पाएंगे फिलाल अगर आप इस credit card को apply करते हैं तो इस पे आपको 1,000 रुपीज का जो flip card voucher है वो मिल जाएगा NDC के साथ अगर आप joining fee वाले offer calendar इसको apply कर रहे हैं क्योंकि joining fee वाले पर ही आपको offer मिलेगा 1,000 रुपीज का तो आपको एक साल में 2,000 रुपे spend करने होंगे next year का जो annual fee है उसको waiver कराने के लिए वैसे तो मैं अभी annual fee पे करने वाले जो जंजट है उससे बचाओं क्योंकि customer care को call करके मैंने अपना credit card lifetime free करा लिया था अगर आपके पास है और आप उसका जो fee है वो पे करना होता है तो आप customer care को call करके request कर सकते हैं कि उसको free कर दीजे इस credit card के cash back benefits के बारे में सबसे अच्छे बात मुझे ये लगती है जो आप cash back earn करते हैं उसको reward points या फिर आपके किसी wallet में add नहीं किया जाता है directly आपका जो statement होगा उसमें settle करके दिया जाता है याने कि without any hassle आप अपने cash back को seamlessly enjoy कर सकते हैं इसी के साथ इस credit card पर हमको airport lounge access का benefit भी मिल जाता है domestic पर आप एक साल में 4 बार याने की quarterly one time इस credit card से free में domestic lounge access जो है वो access कर सकते हैं इस credit card पर dining delight में 20% तक का जो discount है वो मिल जाता है जो partner restaurants होंगे NDC के साथ 1% का जो fuel surcharge waiver है वो भी हम लोगों को इस credit card पर देखने के लिए मिल जाता है and इस credit card से related सबसे अच्छी बात ये है कि इस पे आपको 15% तक का जो discount है वो आपके flip card orders पे मिल सकता है कैसे मिल सकता है 5% का तो आपको flip card पे unlimited जो cashback है वो मिलेगा ही मिलेगा इसके साथ flip card पे जो Axis Bank के offers आते हैं 10% वाले उसमें आपको 10% plus 5% ये cashback वाला जो offer है तो जब इसको हम club करते हैं तो total 15% का जो discount है हमें हमारे purchase पे मिल जाता है कई बार में इस offer को use कर चुका हूँ and such में 15% का discount offer flip card पे मज़ा आ जाता है बट इसी के साथ एक drawback भी है ये Axis Bank के जो offers है ये सिर्फ आप flip card पे ही use कर पाएंगे क्योंकि ये co-branded credit card है तो in case अगर Amazon है या किसी और platform पे Axis Bank के offer आ रहे हैं तो उस पे आपको ये offers नहीं मिलेंगे इस credit card को अगर आप apply करना जाते है description में जो मैंने link दिया उस पे जब आप click करते हैं तो आपको पहुचा देता है credit card की website पे पहले page पे आपको अपना नाम डालना है mobile number डालना जब next करते हैं तो ये आपको पहुचा देता है Axis Bank के credit card application page पे आप इसको apply कर सकते हैं इस credit card को आप जो है flip card app से भी control कर सकते हैं DC के साथ Axis Bank का जो mobile app है आप उससे भी इस credit card को जो है control कर सकते हैं तो इस card को control करना बहुत easy है and I will recommend कि जब आप अपना card use नहीं कर रहे हैं तो उसको हमेशा deactivate करके रखिए यानि कि उसके जो transactions है online, domestic, international सब को off करके रखिए Axis Bank के जो credit card है बड़े unique होते हैं and flip card credit card को लेना सबसे आसान होता है तो अगर आपको flip card Axis Bank credit card मिल जाता है तो easy के साथ उसके basis पे आप दो और Axis Bank के जो credit cards है वो ले सकते हैं जैसे कि Airtel वाला एक नया credit card है आप उसको ले सकते हैं and Axis का ace credit card है, वो सबसे best credit card है तो जल्दी ही शुरू हो जाएगा मिलना उसको भी आप flip card Axis Bank credit card के बहाफ पे ले सकते हैं Axis cards की सबसे खास बात यह होती है कि आप 18 साल के हैं तो आप इन cards को apply कर सकते हैं इसी के साथ flip card Axis Bank को भी आप apply कर पाएंगे अगर आप 18 साल के हैं बेशक आप अभी कोई job नहीं कर रहे हैं आपको try करना चाहिए, जरूर करना चाहिए मिलने के chances जो होते हैं बहुत हाई होते हैं मैं mostly जो है दो credit cards यूज़ करता हूँ है lifetime free है, तो सिर्फ एक बार मैंने इसका जो fee है वो pay किया था उस पे 500 रुपीज का voucher मुझे मिल गया था इस credit card को लेने के लिए बहुत सारे reasons हैं जो मैंने आपको बताए और ना लेने के लिए एक भी reason मुझे नहीं दिखता अगर आपको लगता है तो comment section में मुझे जरूर बताईएगा कि ये credit card क्यों नहीं लेना चाहिए but I will recommend कि आपको ये credit card जरूर ले लेना चाहिए क्योंकि ये credit card सच में अच्छा है I hope ये video आपको पसंद आया होगा, ऐसी informative videos देखना चाहते हैं चैनल को जरू सब्सकाइब कर लीजेगा और मुझे वताईएगा मेरा new setup आपको कैसा लगा मैंने बड़ी मेहनत की है I hope आपको पसंद आएगा, मिलते हैं next video में तब तक के लिए बाई बाई